Hello everyone, welcome back to another video. तो फ्रेंड्स देखिए, इस cardigan की वीडियो मैंने सारे पार्ट्स जितने भी मैंने बनाए हैं ये मैंने इस चैनल पर अपलोड किए हुए हैं। अगर आपको कहीं से समझ में नहीं आता तो आप वहां जाकर देख सकते हैं। तो ये मैंने पूरा cardigan बना लिया है। अब हमने बाजू बनानी है। ये देखिए, हमने बाजू बनानी है और बाजू हम फुल बाजू बनाएंगे। फुल बाजू बनाने के लिए देखिए design जो है, design ये वाला हमने डाला हुआ है और ऐसे ही हमने पहले बाजू में भी बॉर्डर बनाना हो बनाना है, फिर उसके बाद ये वाला design स्टार्ट करना है। और इस design को आप ladies cardigan में, girls cardigan में, टॉप में या बच्चों के बेबी स्वेटर में, किसी भी प्रोजेक्ट में डालेंगे तो बहुत सुंदर design है और बहुत ही अच्छा लगेगा। इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये मैंने जिगजैग बटन पट्टी भी बनाई है और इस चैनल पर मैंने इसको भी बनाना बताया हुआ है। अगर आपको समझ में नहीं आता तो आप एक बारी ज़रूर चेकआउट करिएगा। तो चलिए, पहले हमने बाजू में ये वाला बॉर्डर बना लेना है। और हमने देखिए बैक पार्ट में 123 फंदे डाले हुए थे, तो हम बाजू बनाएंगे तो हमने इसमें ये देखिए 44 फंदे डाले हैं, क्योंकि आगे की बाजू जो होती है थोड़ी सी इतनी बनानी होती है ताकि ये अच्छे से टाइट रहे। फिर धीरे धीरे हम हर चौथी सिलाई के बाद हमने एक एक फंदा दोनों साइड से बढ़ाते जाना है बाजू में। और ऐसे ही धीरे धीरे जब बाजू बढ़ती जाएगी चार सिलाइयों के बाद, तो फिर हमारा ऊपर से मैं आपको ये भी बताऊंगी कि कैसे हमने बाजू की कटिंग करनी है और कैसे इसको जोड़ना है। तो चलिए मैं आपको ये बॉर्डर बनाना बता देती हूँ एक बार फिर से। तो ये देखिए, ये जो बॉर्डर बनाते हैं ना, ये हमारी फर्स्ट सिलाई से ही बॉर्डर बनता है। ये वाला जो बॉर्डर है ये फर्स्ट रो से ही हमारा बॉर्डर बनता है। तो आपने क्या करना है, जो फंदे हैं ना वो थोड़े ढीले ढीले सिलाई में डालने हैं। अगर आप टाइट डालेंगे तो थोड़ा दिक्कत होती है बनाने में। तो आपने क्या करना है, फंदों को थोड़ा ढीला ढीला डालना है ताकि इस बॉर्डर बनाने में आसानी हो। तो देखिए दो फंदे हमने पहले बनाने हैं, दो उल्टे बना लेने हैं, एक दो, और एक फंदा सीधा बनाना है। और ये ट्वेंटी रो का design है और ट्वेंटी फंदों का भी design है, ठीक है। तो दो उल्टे एक सीधा, फिर धागे को आगे और दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, ठीक है। दो फंदे उल्टे बनाने के बाद अब ये वाला हम बबल बनाएंगे। ये वाला, इसमें पांच बबल बनते हैं, तो फर्स्ट बबल पहले बनाएंगे। तो कैसे बनाएंगे, इसको थोड़ा ढीला कर लेंगे और इस फंदे को पहले हम सीधा बनाएंगे, इसको ढीला कर लेंगे और ये वाला फंदा गिराएंगे नहीं, फिर धागे को आगे करेंगे, फिर उल्टा बनाएंगे। हमें एक के आप छः बना लीजिए, सात बना लीजिए, तो मैं इसमें छः बनाऊंगी। तो देखिए एक दो बना लिए हमने, फिर धागे को पीछे करेंगे, और इसको सीधा बना लेंगे। तीन हो गए, फिर धागे को आगे करके चार, फिर धागे को पीछे करेंगे, ये देखिए पाँच, फिर धागे को आगे करके उल्टा बना लेंगे, ये छः हो गए। अब इसको हमने ऐसे छोड़ देना है, ठीक है। फिर इसको हमने सिलाई को पलटना है और धागे को अपनी ओर रखना है और इसको छः फंदे गिन के एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, देखिए छः फंदे हमने इसको उल्टे बना लेने हैं, मतलब छः का अब एक कर देना है। ये देखिए ये छः फंदों का एक फंदा बना लेना है। ये देखिए अब जो ये फंदा है ये इस सिलाई पे हमने डाल के और आगे को कर देना है। अब धागे सिलाई को पलट लेंगे और ये देखिए हमारा बबल बन गया। अब ये देखिए दो फंदे फिर उल्टे बनाने हैं। दो फंदे उल्टे बनाने के बाद फिर से वही बबल बनाना है जैसे मैंने अभी बताया था आपको। ऐसे एक बनाएँगे, फिर धागे को आगे करके उल्टा बनाएँगे, धागे को पीछे करेंगे सीधा बनाएँगे, एक फंदे में छः फंदे। ये देखिए उल्टा बना लिया, फिर धागे को पीछे करेंगे सीधा, फिर धागे को आगे करेंगे उल्टा। ये देखिए ऐसे बनाना है। फिर धागे को आगे कर लेंगे और ये छः फंदे जो हमने बनाए इनको छः का एक कर देंगे अब। ये देखिए बहुत सुंदर design लगता है। और इसको आप ये जो design है ना, इसको ऑल प्रोजेक्ट में भी डालेंगे तो बहुत सुंदर लगेगा। अब दो फंदे उल्टे बनाएँगे पहले, फिर से बबल बनेगा। इसको थोड़ा ढीला कर लेंगे, फिर सीधा बनाएँगे, फिर धागे को आगे करके उल्टा, धागे को पीछे करके सीधा, धागे को आगे करके उल्टा, धागे को पीछे करके सीधा, धागे को आगे करके उल्टा। ये देखिए छः बन गए। फिर धागे को छोड़ देंगे और ये वाला छः के एक बना लेंगे, छः फंदों का एक कर देंगे और ये इस सिलाई में डाल के फिर से सिलाई को पलट लेंगे। अब फिर से दो फंदे हमने बनाने उल्टे, एक और ये दो, ठीक है। फिर से बबल बनाएँगे, उल्टा, धागे को पीछे करेंगे सीधा, फिर धागे को आगे उल्टा, धागे को पीछे सीधा और धागे को आगे करके एक उल्टा। फिर से सिलाई को पलट लेंगे और जो छः फंदे हमने बनाए इसको छः का एक करेंगे। अब और आपको गिन के ही करने हैं, वरना आप ये जो दो फंदे उल्टे बनाए इसमें से अगर घटा देंगे तो फंदे हमारे कम पड़ जाएँगे। गिन के आपने छः का एक करना है। ये देखिए बना लिया। अब देखिए फिर से दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, दो फंदे हमने देखिए उल्टे बना लिए। अब फिर से देखिए बबल बनेगा, उल्टा बनाएँगे, फिर एक फंदा सीधा बनाएँगे, फिर धागे को आगे करेंगे उल्टा, धागे को पीछे सीधा, धागे को आगे उल्टा, सिलाई को पलट लेंगे और इसको पूरा उल्टा बना देंगे, यानी कि छः का एक कर देंगे। ये देखिए हो गया। अब फिर से एक और दो, ये देखिए अब यहाँ से यहाँ तक हम, तो ये देखिए दो उल्टे बनाने के बाद यहाँ पर दो फंदे सीधे बनाएँगे, एक और ये दो, ठीक है। ये दो फंदे छोड़कर यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारे बीस फंदों का design है और इसी को हमने बार बार रिपीट करना है। ये दो फंदे छोड़ देने, बाकी देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, बीस फंदे। और इसी को हमने फिर से वही बनाना है। फिर से हमने स्टार्ट करना है। यहाँ पर एक फंदा सीधा है तो एक फंदा और सीधा बना लेंगे, फिर दो फंदे उल्टे हैं, उल्टा बनाएँगे और फिर अब हमारा यहाँ पर बबल बनेगा। जैसे हमने यहाँ पे बनाया ना, वैसे सेम हमने यहाँ पे भी बना लेना है। तो चलिए बना लेते हैं। इसको मैं बना लेती हूँ, ऐसे ही बनाना है हमने। ऐसे पलट के इसको छः का एक कर देंगे। तो ये देखिए पांच मैंने बना लिए हैं बबल। और कैस यहाँ से हमने स्टार्ट किया था, देखिए एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, फिर एक पर बबल बनाया, फिर दो उल्टे, फिर एक पर बबल बनाया, दो उल्टे, एक फंदे पे बबल, फिर दो उल्टे, फिर एक फंदे पे बबल, दो उल्टे और एक फंदे पे बबल, दो उल्टे। यहाँ तक हमारा पूरा हो गया। फिर से देखिए ये वाला फंदा हमने सीधा बनाना है, धागे को पीछे करेंगे, सीधा बना लेंगे और लास्ट का दो फंदे उल्टे बना लेंगे।
ठीक है, ये सीधी रो हमारी कंप्लीट हो गई और जो उल्टी रो है वो पूरी उल्टी उल्टी बनेगी, हर एक सिलाई पे बनेगी उल्टी उल्टी, इसमें कोई design नहीं पड़ेगा, सिर्फ सीधी तरफ से ही बनेगा। तो इसको मैं कंप्लीट कर लेती हूँ उल्टा उल्टा बनाकर, मैं फिर सीधा दिखाती हूँ आपको। चलिए इसको बना लेते हैं इस रो को। तो ये देखिए उल्टा हमने बना ली उल्टी रो। अब ये सीधी रो में ये देखिए दो फंदे उल्टे थे तो ये तो उल्टे ही बनेंगे, स्टिच के हैं। बीस बीस फंदे आप वो डालिए और दो दो फंदे दोनों साइड से उल्टे उल्टे बना लिए, यानी कि चवालीस फंदों में हमने ये design को सेट किया है। तो देखिए दो फंदे उल्टे, अब ये वाला फंदा देखिए हमारा सीधा था तो हमने धागे को अपनी साइड ही रहना है और इसको सीधा बना लेना है, यानी यहाँ पर जाली पड़ जाएगी, हमें यहाँ जाली डालनी है, जाली पड़ेगी। फिर धागे को आगे करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, धागे को पीछे एक फंदा बबल वाला सीधा बना लेंगे, ये दो उल्टे दिख रहे हैं, दो उल्टे बना लेंगे। फिर धागे को पीछे एक फंदा सीधा, फिर धागे को आगे। यहाँ पर देखिए अब हमने यहाँ पर तीन का एक करना है, ये जो बीच का है ना हमारा पांचवा बीच का फंदा, तीसरा बबल, तो यहाँ से एक उल्टा फंदा, एक यहाँ से उल्टा फंदा, इनको तीनों का एक करना है। तो धागे को पीछे करेंगे और ये दो फंदे ऐसे उतार लेंगे सिलाई पे और ये वाला फंदा सीधा बना लेंगे और ये इसके ऊपर से ये दो फंदे जो उतारे थे इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। ये देखिए ऐसे हमारी पल्ली बन जाएगी। और धागे को आगे करके एक फंदा उल्टा, फिर धागे को पीछे ये वाला सीधा है सीधा, फिर धागे को आगे करेंगे दो फंदे उल्टे और एक सीधा, फिर धागे को आगे करेंगे दो फंदे उल्टे, ठीक है। फिर धागे को पीछे करेंगे और यहाँ पर तीन फंदे हमारे थे ना सीधे, तो ये वाला एक फंदा हमने सीधा ऐसे बना लेना है। फिर जाली डालेंगे यहाँ पे, धागे को आगे करेंगे और ये वाला फंदा भी सीधा बनाएंगे, फिर यहाँ पे जाली डालेंगे, यानी कि इस फंदे के दोनों साइड हमारी जाली पड़ेगी। फिर धागे को आगे करके दो फंदे उल्टे, सेम अब हमारा design यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा जैसे हमने यहाँ से बनाया है, दो उल्टे, फिर धागे को पीछे एक फंदा सीधा, फिर धागे को आगे दो फंदे उल्टे, एक, फिर एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा बना लेंगे। फिर अब तीन का एक फिर से हमने यहाँ करना है, ये दो फंदे ऐसे उतारने हैं और ये एक फंदा सीधा ऐसे बना के ये दो फंदे इसके ऊपर से ऐसे स्किप करेंगे। धागे को आगे उल्टा एक फंदा, एक फंदा सीधा, दो उल्टे फंदे बनाएंगे। अब फिर से ये देखिए धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे, धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बना लेंगे। अब यहाँ पर देखिए ये फंदा सीधा है तो इसको सीधा बना लेंगे। अब हमने यहाँ पर जाली डालनी है, जाली और ये दो फंदे उल्टे भी बनाने, जाली भी डालनी है उल्टे भी बनाने। तो कैसे करेंगे, इस फंदे पे ऐसे सिलाई पे ऐसे लपेट देंगे फंदे को और जाली भी पड़ जाएगी और दो फंदे उल्टे भी बन जाएंगे, ठीक है। अभी उल्टी रो हमने पूरी उल्टी उल्टी बनाकर तैयार कर लेनी है।
चलिए सीधी रो में मैं आपको दिखाती हूँ। और ये जो जाली वाला फंदा है ना, इसको भी उल्टा बनाना है। सारा जो जाली वाले फंदे सारे उल्टे ही बनेंगे उल्टी साइड से। चलिए बना लेती हूँ। ये देखिए उल्टी रो हमने बना ली है सीधी रो में। और यहाँ पर ये भी आपने पहले ये बॉर्डर बना लेना है, फिर हमने जो बाजू के फंदे बढ़ाएँगे ना, तब बढ़ाएँगे। तो यहाँ पर देखिए ये मैंने बनाया हुआ है, देखिए बॉर्डर बनाया हुआ है। और उसके बाद मैंने यहाँ से फंदे बनाना स्टार्ट किया है। जब हमारा ये वाला design स्टार्ट हुआ है ना, फिर उसके बाद मैंने ये वाला फंदे यहाँ से बढ़ाने स्टार्ट किए हैं। तो आप पहले बॉर्डर बना लीजिए, फिर उसके बाद हम मैं फंदा बनाना बताऊंगी आपको कैसे बढ़ाने हैं दोनों साइडों से। तो दो फंदे उल्टे, फिर यहाँ पर देखिए जाली वाला फंदा है, धागे को पीछे करेंगे, ये वाला फंदा सीधा बना लेंगे, फिर से जाली डालेंगे, धागे को आगे और ये वाला फंदा सीधा, यहाँ पर जाली पड़ेगी, फिर धागे को आगे करेंगे, दो फंदे सीधे। और यहाँ पर जाली पड़ रही है तो हम यहाँ पर तीन का एक भी कर रहे हैं, यानी कि एक फंदा हम यहाँ पे बढ़ा रहे हैं तो यहाँ पे कम भी हो रहा है। और बीच में देखिए यहाँ पे भी बढ़ रहा है तो यहाँ पे भी एक फंदा इधर से भी कम हो रहा है, यानी कि दो फंदे यहाँ पर कम हो रहे हैं हमारे, तो एक एक फंदा हमारा यहाँ बढ़ रहा है। और ऐसे ही यहाँ पे भी है, तीन का एक हो रहा है तो एक फंदा यहाँ बढ़ रहा है, एक फंदा यहाँ बढ़ रहा है, और यहाँ पर दो फंदे हमारे कम हो रहे हैं, यानी कि फंदे हमारे बराबर रहेंगे, ऐसा नहीं है कि फंदे हमारे कम हो जाएंगे, फंदे हमारे बराबर ही रहेंगे। और इस बॉर्डर के बनाने के बाद फिर मैं आपको दिखाऊंगी कि हमने कैसे फंदों को बढ़ाना है बाजू में। अब ये देखिए यहाँ पर जाली डाल दी थी, एक फंदा सीधा बना लिया, दो उल्टे, फिर एक सीधा, फिर दो उल्टे, एक सीधा बनाने के बाद अब यहाँ पर तीन का एक करना है हमने, एक उल्टा, एक उल्टा इधर से और ये बीच का सीधा ही रहेगा। तो दो फंदे ऐसे उतारेंगे और एक ऐसे इसके ऊपर से, ये दो फंदे इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे, ठीक है। ऐसे बन जाएगी हमारी पल्ली। और ये वाला फंदा सीधा है, सीधा बना लेंगे, फिर दो उल्टे हैं, उल्टा बनाएंगे, फिर धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे, एक फंदा सीधा। अब यहाँ पर देखिए जाली डालनी है और ये जाली वाला फंदा सीधा बनाना है। ये जाली पड़ेगी, सीधा बन गया, और बीच के एक फंदा सीधा हो गया, तीन फंदे होने चाहिए हमारे, दो और ये तीन, तीन फंदे हमने सीधे बना लिए। फिर धागे को आगे करेंगे, जाली डालते हुए ये वाला फंदा भी सीधा बना लेंगे, फिर दो फंदे उल्टे, सेम वही जैसे हमने यहाँ से स्टार्ट किया है सेम वैसा ही बना लेना है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ तक सीधा बनाकर फिर ये जाली जाली डालते हुए ये वाला फंदा सीधा बना लेंगे।
तो चलिए मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ और उल्टी रो भी कंप्लीट करके फिर मैं आपको नेक्स्ट सीधी सिलाई में दिखाऊँगी आपको। तो ये देखिए सीधी रो में दो उल्टे फंदे धागे को पीछे करेंगे, एक और दो फंदे सीधे बनाएँगे, फिर धागे को आगे करेंगे और ये वाला फंदा सीधा बना लेंगे। ठीक है, यहाँ जाली पड़ गई और ये दो फंदे सीधे, और यहाँ जाली पड़ते हुए फंदा सीधा बना लिया, धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएँगे, धागे को पीछे एक फंदा सीधा, धागे को आगे दो फंदे उल्टे। और यहाँ पर देखिए अब तीन फंदे हमारे सीधे हैं ये, फिर दो फंदे ऐसे उतारेंगे और दो एक फंदा सीधा बनाकर ये दो फंदे इसके ऊपर से ऐसे स्किप करेंगे, फिर धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे एक फंदा सीधा, धागे को आगे दो फंदे उल्टे। अब यहाँ पर ये वाला फंदा सीधा बना लेंगे, अब जाली डालेंगे और बीच के पांच फंदे, एक दो तीन चार पाँच सीधे, एक दो तीन चार पाँच, फिर धागे को आगे और ये जाली डालते हुए सीधा फंदा बना लेंगे। और सेम अब हमने फिर से वही सेम बनाना है, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे उल्टे, फिर तीन का एक करना है, दो फंदे उल्टे, फिर एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा बनाकर यहाँ पर जाली डालते हुए ये दो फंदे सीधे बना लेंगे और दो फंदे उल्टे। इसको मैं पूरा कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर उल्टी रो भी कंप्लीट करके सीधी रो में आपको दिखाती हूँ। ये देखिए सीधी रो में दो फंदे उल्टे और अब तीन फंदे हमने सीधे बनाने हैं, एक दो और ये जाली वाला भी सीधा बना के फिर जाली डालते हुए एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे एक फंदा सीधा, धागे को आगे एक फंदा उल्टा बना लेंगे। अब यहाँ पर देखिए एक फंदा उल्टा ये वाला, एक फंदा उल्टा और ये बीच का दो फंदा ऐसे उतार लेंगे और एक फंदा सीधा बना लेंगे और ये दो फंदे इसके ऊपर से बीच में हमेशा तीन का एक होता जाएगा और एक फंदा उल्टा, दो और एक फंदा सीधा, फिर धागे को आगे दो फंदे उल्टे, ठीक है। फिर धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागे को आगे यहाँ पर सात फंदे बना लेंगे अब सीधे, दो हो गए, दो तीन चार पाँच छः सात, और धागे को आगे करते जाली डालते इस फंदा सीधा। और सेम जैसे हमने यहाँ से स्टार्ट किया था सेम हमने यहाँ भी बना लेना है, ऐसे ही वही रिपीट कर लेना है। चलिए इस रो को कंप्लीट करके उल्टी रो को भी कंप्लीट करके सीधी रो में दिखाती हूँ आपको। ये देखिए दो फंदे सीधी रो में हमने दो फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर धागे को पीछे और एक दो, तीन, चार। चार फंदे सीधे बनाकर जाली डालते हुए एक फंदा सीधा बना लेंगे। फिर ये दो फंदे उल्टे, अब एक फंदा सीधा। अब यहाँ पे फिर से तीन का एक करना है। ये दो फंदे ऐसे उतार लेंगे और एक फंदा सीधा बना लेंगे और ये इसके ऊपर से दो फंदे गिरा देंगे। और ये वाला फंदा सीधा है, सीधा बनाएँगे। फिर धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर एक फंदा सीधा, फिर जाली डालते हुए नौ फंदे अब हमने सीधे बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। फिर धागे को आगे और ये एक फंदा ऐसे जाली डालते हुए यहाँ पर सीधा बना लेंगे। सेम ऐसे ही हमने बनाते जाना है और यहाँ से देखिए फंदे घटते जाएँगे। अब ये वाला फंदा हमारा नेक्स्ट सिलाई में घटेगा, फिर ये वाला घटेगा, धीरे धीरे यहाँ पे कम होते जाएँगे और यहाँ फंदे हमारे बढ़ रहे हैं। और यहाँ पर हमने एक फंदा सीधा बनाकर जाली डालते हुए यहाँ पर फंदे बढ़ाते जाना है। अब अगली रो में इलेवन हो जाएँगे, फिर थर्टीन हो जाएँगे, तो ऐसे यहाँ पे फंदे बढ़ते जाएँगे, यहाँ कम होते जाएँगे। तो मैं इसको मैं ऐसे ही बना लेती हूँ। ये हमारा देखिए ऐसे लास्ट में एक फंदा रह जाएगा यहाँ बीच में, और यहाँ पर देखिए ये जो जाली हमारी यहाँ से स्टार्ट है, यहाँ से धीरे धीरे करके यहाँ पर आ जाएगी। तो मैं यहाँ तक आपको बना लेती हूँ। सेम ऐसे ही आपने बनाना, बीच में ये वाले फंदे कम होते जाएँगे और यहाँ पर ये फंदे हमारे बढ़ते जाएँगे। ठीक है, मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ इस बॉर्डर को, फिर मैं आपको यहाँ पर भी दिखाऊँगी कि कैसे हमने इस design को भी डालना है और कैसे फंदों को बढ़ाना है। तो यहाँ तक हमने बना लिया है। अब यहाँ पर एक सिलाई और हमारी सीधी और उल्टी बनेगी, फिर हमारा ये design कंप्लीट हो जाएगा। तो ये देखिए लास्ट सिलाई है, नाइनटीन सिलाई। ये देखिए दो फंदे उल्टे बनाने हैं और यहाँ देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात और ये वाला फंदा भी बना लेंगे आठ। अब यहाँ पर देखिए जाली डालनी है और ये तीन का एक भी लास्ट वाला करना है। तो ये दो फंदे ऐसे उतार लेंगे और एक फंदा ऐसे सीधा बुन के और ये दो फंदे इसके ऊपर से गिरा देंगे। यहाँ पे देखिए जाली पड़ेगी, फिर से देखिए जाली डालते हुए ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, ये सत्रह, सत्रह फंदे हमने सीधे बनाने हैं। फिर देखिए धागे को ऐसे करेंगे और फिर से जाली डालते हुए दो फंदे उतारेंगे ऐसे और एक फंदा सीधा बना के ये दो फंदे इसके ऊपर से ऐसे स्किप करेंगे और फिर से ये सीधे फंदे बनाकर ये वाली रो कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए अब मैं उल्टी रो भी कंप्लीट करके फिर अब हम design की रो बनाएंगे और फंदे भी बढ़ाएंगे बाजू के।
चलिए इस रो को कंप्लीट कर लेते हैं। दो फंदे ये उल्टे बना लेंगे। ये देखिए हमारा कंप्लीट हो गया है यहाँ पर design ये वाला और उल्टी रो हम बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं।